हेलो डियर पेरेंट्स, तो आप देख रहे हो मेरा चैनल BabyBrand, जिसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ बच्चों के प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग अपने reviews. और आज की इस वीडियो में मैं रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ टू डिफरेंट ब्रांड के बेबी पाउडर का, यानी कि हम कंपैरिजन करेंगे हिमालय बेबी पाउडर का ममा अर्थ के बेबी पाउडर के साथ। और मैं ये भी शेयर करूंगी कि इन दोनों में से कौन सा पाउडर आपके बेबी को करेगा सूट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो।
तो सबसे पहले अगर पैकेजिंग के रिगार्डिंग बात करें तो आप देख सकते हो ये है इनकी ओवरऑल पैकेजिंग। तो ये है हिमालय बेबी पाउडर की पैकेजिंग और ये है ममा अर्थ के बेबी पाउडर की पैकेजिंग। और जो ये हिमालय का बेबी पाउडर है, यहाँ पे भी पर्टिकुलर मेंशन उन्होंने किया है, free from parabens, phthalate, synthetic colours, refreshes and cool the skin, keeps baby skin soft and dry, खसखस, क्लिनिकली टेस्टेड, हाइपोएलर्जेनिक, यानी कि टोटली सेफ है ये पाउडर। और यहाँ पे भी इन्होंने क्लेम किया है Mamaearth dusting powder for babies with organic oatmeal and arrowroot powder, dermatologist tested, no talc, dyes और पैराबेंस, यहाँ पे एज मेंशन है। और ये है इनकी ओवरऑल पैकेजिंग, व्हाइट कलर के हैं दोनों ये पाउडर।
सो नेक्स्ट डिफरेंस ये है कि जो ममाअर्थ ब्रांड का बेबी पाउडर है ये टैल्क फ्री है, और जो हिमालय ब्रांड का बेबी पाउडर है यहाँ पे उन्होंने ऐसा कुछ नहीं मेंशन किया कि टैल्क फ्री है या नहीं है, बट यहाँ पे उन्होंने पर्टिकुलर मेंशन किया कि ये है टैल्क फ्री पाउडर। तो अगर आप चाहते हो कि हमने टैल्क फ्री पाउडर ही अपने बच्चे के लिए यूज करना है तो आपको डेफिनेटली ममाअर्थ ब्रांड का पाउडर करना चाहिए। सो नेक्स्ट हम कंपैरिजन करें अगर इन दोनों के इंग्रेडिएंट्स का, जो हिमालय ब्रांड का बेबी पाउडर है इसमें उन्होंने ऐसे इंग्रेडिएंट्स का यूज किया जो बेबी की स्किन को कूल भी रखेगा और जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर होगा उसको एब्जॉर्ब करेगा, साथ में स्किन को बनाएगा एकदम से स्मूथ। और अगर हम इस ब्रांड के यानी कि ममाअर्थ ब्रांड के बेबी पाउडर के इंग्रेडिएंट्स के रिगार्डिंग बात करें तो इसमें कुछ ऐसे उन्होंने इंग्रेडिएंट्स का यूज किया जिसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी हैं, यानी कि अगर बच्चे की स्किन पे कोई इरिटेशन जैसी प्रॉब्लम हो रही है, रेडनेस हो गई है, इचीनेस हो रही है, इवन डायपर रैश भी हो गए हैं, तो काफी आपको बेनिफिट मिलेगा अगर आप इस पाउडर का करोगे यूज उसकी स्किन पे, यानी कि आपकी ये प्रॉब्लम भी हो जाएगी दूर। तो ओवरऑल गाइस अच्छा ऑप्शन है, काफी प्रॉब्लम्स दूर करता है ये ममाअर्थ ब्रांड का बेबी पाउडर। तो नेक्स्ट अगर स्मेल के रिगार्डिंग बात करें, हिमालय ब्रांड का बेबी पाउडर है इसकी स्मेल काफी ज्यादा अच्छी है, बट जो ममाअर्थ ब्रांड का बेबी पाउडर है इसकी स्मेल बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। बिल्कुल आप कह सकते हो मेडिकेटेड हर्बल सी स्मेल आती है। इवन जब हम बच्चे की स्किन पे अप्लाई करते हैं वहां से भी इतनी अच्छी स्मेल नहीं आती, क्योंकि अक्सर मोस्टली हम बच्चों की स्किन पे पाउडर इसीलिए अप्लाई करते हैं ताकि उनसे स्मेल अच्छी आए। बट स्मेल के अकॉर्डिंग देखें हिमालय ब्रांड बेबी पाउडर की स्मेल काफी ज्यादा अच्छी है। इस ब्रांड का अगर आप पाउडर यूज करते हो तो आपको स्मेल अगर आपको चाहिए तो आपको डिफरेंट प्रोडक्ट ही करना पड़ेगा यूज। तो बेबी मिस्ट भी अवेलेबल है, आप उसका भी यूज कर सकते हो। बेबी मिस्ट को बच्चे के क्लोथ्स पे कर सकते हो अप्लाई अगर आपको स्मेल का इशू है कि आपको है कि हमारे बच्चे से अच्छी स्मेल आनी चाहिए, क्योंकि जो न्यू बॉर्न्स होते हैं उनसे कई बार दूध की स्मेल इतनी ज़्यादा आ जाती है तो जिसके कारण कई बार प्रॉब्लम्स ही हो जाती है। तो हम अक्सर पाउडर का यूज़ करते हैं जल्दी से उसके नेक एरिया पे ताकि उससे अच्छी स्मेल आए, बट उन कंडीशंस में ये ममाअर्थ का पाउडर वर्क नहीं करता। उन कंडीशन में हिमालय ब्रांड का बेबी पाउडर वर्क करता है, बेबी से अच्छी स्मेल आती है। बट अगर हम इसका यूज़ करते हैं बिल्कुल भी अच्छी स्मेल नहीं आती। तो इससे अच्छा अगर आपने इसको यूज़ करना है तो आप इसके साथ बेबी मिस्ट का कर ले। सो, दोनों पाउडर में कॉमन बात यह है कि दोनों पैराबेन फ्री हैं, दोनों पैथालेट फ्री हैं, दोनों में सिंथेटिक कलर का यूज़ नहीं किया, टोटल नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट्स का उन्होंने किया है यूज़, यानी कि टोटली सेफ है, हंड्रेड परसेंट सेफ है हमारे बच्चों के लिए। तो आप दोनों में से किसी भी पाउडर को कर सकते हो परचेज। हम कॉस्ट का कंपैरिजन करें, जो हिमालय ब्रांड का बेबी पाउडर है ये अफोर्डेबल है, यानी कि वन ट्वेंटी रुपीज में आपको टू हंड्रेड ग्राम की क्वांटिटी मिल जाएगी इस पाउडर की। बट अगर हम ममाअर्थ ब्रांड के रिगार्डिंग बात करें तो इसका प्राइस है वन नाइन्टी नाइन रुपीज और क्वांटिटी मिलती है जस्ट वन फिफ्टी ग्राम। तो कंपैरिजन करें कॉस्ट का तो ये अफोर्डेबल है as compare to Mamaearth baby powder. So overall guys, last में अगर इन दोनों पाउडर्स के रिगार्डिंग बात करें, दोनों टोटली सेफ है हमारे किड्स के लिए, आप डेफिनेटली डेफिनेटली कर सकते हो परचेज। अगर मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं, जो ये ममाअर्थ का पाउडर है इसका मैं डेली यूज नहीं करती अपने बच्चे के लिए। जस्ट जब मैं डायपर चेंज करती हूँ उस टाइम पे कभी अप्लाई कर लेती हूँ, या कभी लगता है कि रेडनेस जैसी प्रॉब्लम हो गई तो उस टाइम पे कर लेती हूँ मैं अप्लाई। कभी भी उसकी होल बॉडी पे, नेक एरिया पे बाथ लेने के बाद इसका यूज़ मैं नहीं करती। उसका रीज़न यही है कि मुझे इसकी फ्रेगनेंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, मेडिकेटेड हर्बल सी स्मेल आती है जब हम अप्लाई करते हैं अपने बच्चे की स्किन पे। डेली मैं उसको जब भी बाथ देती हूँ, बाथ देने के बाद मैं अक्सर हिमालय बेबी पाउडर का करती हूँ यूज़, क्योंकि अगर हम इसको अप्लाई करते हैं बच्चे से काफ़ी अच्छी फ्रेगनेंस भी आती है। तो ओवरऑल गाइस, अगर आपने इन दोनों में से कोई चूज करना है तो प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए करें परचेज। रूटीन में यूज करना है कोई प्रॉब्लम नहीं है बच्चे की स्किन पे, तो बेस्ट है आप हिमालय का पाउडर कर सकते हो परचेज। बट अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे की स्किन काफी सेंसिटिव है, रेडनेस जैसी प्रॉब्लम उसको होती ही रहती है, डायपर रैश जैसी उसको प्रॉब्लम होती ही रहती है, तो आपको ये ममाअर्थ का पाउडर ही करना चाहिए परचेज। सो ओवरऑल गाइस, ये था आज का हमारा comparison video and I hope आज का वीडियो देखने के बाद अब आप इजीली डिसाइड कर सकते हो कि हमें हिमालय का बेबी पाउडर अपने बच्चे के लिए परचेज करना है या ममाअर्थ का बेबी पाउडर करना है अपने बच्चे के लिए सेफ। तो अगर आप इन प्रोडक्ट्स को परचेज करना चाहते हो, मैं नीचे लिंक भी कर दूंगी मेंशन। वैसे ये इजीली अवेलेबल है, हर जगह मिल रहे हैं प्रोडक्ट्स, आप कर सकते हो परचेज। तो अगर आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.